Hello friends, Suchita Allahabadi kitchen में आप सभी का स्वागत है। आज हम बहुत ही सरल तरीके से rajma recipe लेके आए हैं आप लोग के लिए। ये देखिए, हमने rajma लिया था, इसको 5 से 6 घंटे हम भिगा लिए थे। इसको रख देते हैं हम बॉयल होने के लिए कुकर में। इधर हम लिए हैं मिर्च, लहसुन, अदरक, प्याज, हरा मिर्च 2। इसको देखिए इस तरीके से हम दरबरा कूट के रख लिए हैं। और ये rajma हमारा बॉयल हो गया है। 3 से 4 सीटी हमने लगा लिया था कुकर में। तो अच्छी तरीके से देखिए बॉयल हो गया है। अब हम इसको बनाना स्टार्ट करेंगे। इसमें कुकर रख दिए हैं, गर्म हो रहा है, तो इसमें हम सरसों का तेल डाल रहे हैं। तेल हमारा गर्म हो रहा है, तब तक हम ले लेते हैं जीरा, 2 छोटी इलायची और 2 तेज़पत्ता तड़के के लिए। देखिए ये तड़का देखिए हमारा हो गया है। अब इसमें ऐड करेंगे दरबरा कुटा हुआ लहसुन और अदरक। इसको हम बराबर से चला देते हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये दरबरा कुटा हुआ प्याज और मिर्च। अब इसको हम अच्छी तरीके से चला देते हैं ताकि हमारा तड़का एक साथ ब्राउन हो जाए। देखिए तड़का हमारा अच्छी तरीके से ब्राउन हो रहा है। अब हम ले लेते हैं मसाला। इधर 1 चम्मच हल्दी पाउडर, 1 चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हम ले रहे हैं दरबरा कुटा हुआ लाल मिर्च, आधा चम्मच हम लेंगे गरम मसाला। इसमें अब हम पानी डालेंगे। पानी डाल के देखिए इसको हम घोल तैयार कर रहे हैं। इसमें ले रहे हैं हम छोला मसाला 1 चम्मच बड़ा चम्मच से। इसको हम इस तरीके से घोल तैयार कर लिए हैं मसाला का। ये देखिए तड़का हमारा अच्छी तरीके से ब्राउन हो गया। अब इसमें हम मसाला डाल दे रहे हैं। ये मसाला हम तब तक भूजेंगे जब तक इसका कलर चेंज ना हो जाए। इसमें देखिए हल्का सा हमने फूड कलर भी डाल दिया है कलर आने के लिए। अब इसमें ऐड करेंगे हम टमाटर बारीक कटा हुआ। इसको अच्छी तरीके से चला देंगे ताकि टमाटर हमारा गल जाए।
अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं rajma. इसको इस तरीके से हम बराबर चला दे रहे हैं। ये देखिए, इसको हम चला के गैस लो करके हम थोड़ी देर 2 मिनट के लिए ढक देते हैं ताकि ये अच्छी तरीके से मसाले में पक जाए rajma. इसमें हमने आलू भी डाल दिया था 1-2। अभी देखिए rajma अच्छी तरीके से पक गया है तो इसमें हम पानी ऐड करेंगे, ज़्यादा पानी हम नहीं डालेंगे। देखिए इसको चला रहे हैं। अभी थोड़ा सा और पानी हम डालेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे और 2 सीटी हम लगा देंगे क्योंकि rajma हमारा पहले से ही बॉयल है। ये देखिए rajma हमारा बन के रेडी हो गया है। किस तरीके से बना है आप लोग ज़रूर बताइएगा कमेंट में। अब इसमें हम ऐड करेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इसको हम प्लेट में निकाल दिए हैं rajma. आप लोग ज़रूर कमेंट में बताइएगा हमारा तरीका कैसा लगा। अगर हमारा तरीका अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिएगा। सभी भाई बहनों को नमस्कार और धन्यवाद।